सीटों पर वोटिंग और साथ ही यूपी की हम बात करें, यूपी की तेरह सीटों पर लगातार नजर बनी हुई है। कौन कौन सी सीटें हैं वो जरा दर्शकों को बताते हैं। गोरखपुर, बांसगांव, देवरिया में वोटिंग हो रही है। कुशीनगर में भी वोटिंग सुबह सात बजे से लेकर सलेमपुर, वाराणसी, गाजीपुर में भी वोटिंग हो रही है। सुबह से ही तस्वीरें हम लगातार दर्शकों को दिखा रहे हैं। और चंदौली, घोसी, बलिया में भी सुबह सात बजे से लेकर लगातार वोटिंग हो रही है। तस्वीरें लगातार फ्लैश कर रहे हैं आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। इसके अलावा मिर्जापुर, महाराजगंज, रॉबर्ट्सगंज में भी सुबह सात बजे से लेकर वोटिंग हो रही है। अब देश की उनसठ सीटों पर वोटिंग हो रही है। यूपी की बात हमने कर ली, लेकिन देश भर की बात करते हैं। यूपी की तेरह सीटों पर वोटिंग हो रही है, बिहार की आठ सीटों पर वोटिंग हो रही है और हिमाचल की चार सीटों पर वोटिंग हो रही है। झारखंड की तीन सीटों पर वोटिंग, इसी के साथ ही मध्य प्रदेश की आठ सीटों पर वोटिंग और पंजाब की तेरह। देखिए यूपी और पंजाब में तेरह तेरह सीटों पर वोटिंग हो रही है। सुबह सात बजे से लेकर लगातार तस्वीरें आ रही हैं। और पश्चिम बंगाल में नौ सीटों पर वोटिंग हो रही है और चंडीगढ़ एक सीट पर वोटिंग। और UTTAR PRADESH पर लगातार नजर है, क्योंकि UTTAR PRADESH से ही दिल्ली का रास्ता होकर गुजरता है, सभी सियासतदान ये जानते हैं। अब जानते हैं कि दो हज़ार तेरह में राहुल तेरह सीटों में वोटिंग प्रतिशत कितना रहा था। महाराजगंज में साठ दशमलव छह प्रतिशत हुआ था और गोरखपुर में चौवन दशमलव छह प्रतिशत वोटिंग हुई थी। दो हज़ार चौदह की हम बात कर रहे हैं लोकसभा चुनाव में। और कुशीनगर में छप्पन दशमलव पांच प्रतिशत वोटिंग हुई थी। इसके अलावा देवरिया की बात करते तिरपन दशमलव आठ प्रतिशत वोटिंग देवरिया में हो पाई थी और बांसगांव में उनचास दशमलव नौ प्रतिशत वोटिंग हुई थी। घोसी में पचपन फीसदी वोटिंग हो पाई थी। और सलेमपुर की बात करते हैं इक्यावन दशमलव चार प्रतिशत मतदान हो पाया था। और इसी के साथ ही बलिया की अगर बात करते हैं तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत वोटिंग, गाजीपुर में चौवन दशमलव आठ प्रतिशत वोटिंग और इसके साथ ही सलेमपुर में इक्यावन दशमलव चार प्रतिशत वोटिंग हुई थी। और साथ ही वाराणसी में अट्ठावन दशमलव तीन प्रतिशत वोटिंग। एक बार फिर से प्रधानमंत्री मोदी यहाँ से मैदान में है। मिर्जापुर में अट्ठावन दशमलव छह प्रतिशत वोटिंग और साथ ही बलिया में तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत वोटिंग। तो ये तेरह सीटें जहां जहां पर वोटिंग सुबह सात बजे से लेकर शाम के छह बजे तक। हालांकि रॉबर्ट्सगंज में चौवन दशमलव चौवन प्रतिशत मतदान हुआ था, यहाँ पर चार बजे तक वोटिंग होगी। और देवरिया में तिरपन दशमलव आठ प्रतिशत। इसके अलावा कौन कौन से बड़े चेहरे हैं जिनकी प्रतिष्ठा आज दांव पर लगी हुई है? UTTAR PRADESH की हम बात कर रहे हैं। वाराणसी में प्रधानमंत्री मोदी ताल ठोक रहे एक बार फिर से मैदान में हैं और बड़ी चुनौती है गठबंधन उनके सामने। महेंद्र नाथ पांडे चंदौली से मैदान में हैं और अनुप्रिया पटेल मिर्जापुर से ताल ठोक रही हैं। एक बार फिर से बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अपनी सीट को बचाए रखना। और आरपीएन सिंह कुशीनगर से मैदान में है। CONGRESS के लिए भी जीत के लिए ये बहुत बड़ी उम्मीद है कुशीनगर की सीट। और साथ ही मनोज सिन्हा गाजीपुर से मैदान में है, यहाँ से भी बहुत बड़ी चुनौती। और गोरखपुर सूबे के मुखिया योगी की प्रतिष्ठा यहाँ पर दांव पर है और गोरखपुर से रवि किशन चुनावी दंगल में उतरे हैं। और अखिलेश सिंह है महाराजगंज से, इनके लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है। और रमापति त्रिपाठी हैं देवरिया से, इनके लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है। और यहाँ पर क्या होगा ये भी देखना दिलचस्प होगा। और ललितेश त्रिपाठी हैं मिर्जापुर, यहाँ पर अनुप्रिया पटेल के साथ चुनावी दंगल में है, बहुत बड़े दिग्गज जिनके भाग्य का फैसला आज होना है। राहुल।
बहुत शुक्रिया दीपा इस पूरी जानकारी के लिए। ओवरऑल आपने देखा, अगर वोटिंग परसेंटेज की बात की जाए तो अगर ओवरऑल देखें तो बामुश्किल पचपन।